Very good afternoon to all of you. बहुत बहुत स्वागत है आपका studyiq के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है चंदन शर्मा और ये है साहस की series where we are sitting at home and studying. तो ये एक इनिशिएटिव है बाय टीम studyiq, जहाँ पर बहुत से एस्पिरेंट्स जो ड्यू टू सर्टन रीजन अपनी प्रिपरेशन को अफोर्ड नहीं कर पाते, राइट, दिल्ली आना तो बहुत मुश्किल है, इनफैक्ट ऑनलाइन क्लासेस लेनी भी उनके लिए काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाती हैं। तो उनकी प्रिपरेशन में छोटा सा कंट्रीब्यूशन करने के लिए we are here with this series, जहां पर हम हिस्ट्री को कवर कर रहे हैं। एंड हिस्ट्री में हमारा यहाँ पर इस सीरीज़ में फोकस है मॉडर्न इंडिया की तरफ। काफ़ी कुछ दोस्तों हमने इस सीरीज़ के अंदर कवर कर लिया है। Right from the year 1707 we have covered lots and lots of things, right. बहुत से इंस्टीट्यूट्स, इवन ऑफलाइन इंस्टीट्यूट्स में क्या होता है कि मॉडर्न हिस्ट्री को 1857 से स्टार्ट कर दिया जाता है या फिर max to max advent of European से स्टार्ट कर दिया जाता है। बट यहाँ पर आप सबकी सहूलियत के लिए और आपकी कॉन्सेप्ट्स के ऊपर, पूरी हिस्ट्री के ऊपर एक अच्छी ग्रिप के लिए we started this initiative with 1707 and today we are here in the year 1907 and 1908, जहां पर स्वदेशी मूवमेंट चल रही है। हालांकि हमने लास्ट लेक्चर में सूरत स्प्लिट को देख लिया था और कैसे सूरत स्प्लिट ने अल्टीमेटली स्वदेशी मूवमेंट को फिजल आउट कर दिया था, एक तरीके से डेड हो गई थी वो मूवमेंट। तो we had analysed all those aspects. लेकिन दो चीज़ें यहाँ पर पैरेलली भी हो रही हैं। देखो, एक तो स्वदेशी मूवमेंट के टाइम पर बहुत से ऐसे यंगर एलिमेंट्स थे, यंग रेवोल्यूशनरीज थे, जिनका मानना ये था कि मास मूवमेंट की जगह इंडिविजुअल हीरोइक सैक्रिफाइस से ही हम आज़ादी अटेन कर सकते हैं, स्वराज को हासिल कर सकते हैं। ठीक है, तो इस लिहाज से जो ये यंग ग्रुप था, जो मास नेशनलिज्म में ना बिलीव करते हुए इनको था कि हमें कानून अपने हाथों में लेना होगा एंड अंग्रेज़ों के दिमाग में, अंग्रेज़ों के मन में एक आतंक पैदा करके, एक टेरर पैदा करके हम उनको मजबूर कर सकते हैं कि वो भारत देश को छोड़कर चले जाएं। तो ऐसे रेवोल्यूशनरीज को हम, राइट, ऐसे फ्रीडम फाइटर्स को हम Revolutionary Freedom फाइटर्स कह देते हैं। Sometimes in certain books revolutionary terrorism भी इनके लिए वर्ड यूज कर दिया जाता है, बट यार उसको हमने नेगेटिव कॉनोटेशन में नहीं लेना, because the word terrorism is a very subjective term. किसी के लिए कोई टेररिस्ट, ठीक है, जैसे हमारे आज जिनकी हम बात करेंगे, Aurobindo Ghosh, Barindra Kumar Ghosh, Bhupendra Nath Dutt, Virendra Nath Chattopadhyay and many more, right, वो अंग्रेज़ों के लिए टेररिस्ट थे, लेकिन हमारे लिए देखो वो क्या थे, वो भारत की स्वतंत्रता के लिए उन्होंने शहीदी दी, लड़ाई की, राइट। तो इसलिए कई बार वो टर्म यूज़ कर दी जाती है। UPSC ने भी टेररिज्म वर्ड एक बार यूज़ कर दिया था, लेकिन पार्लियामेंट में इतना मुद्दा उठा कि उसके बाद UPSC को अपॉलोजी करनी पड़ी। तो हम टेररिज्म वर्ड को अवॉइड करेंगे। For us these are our revolutionary freedom fighters, ठीक है। तो Revolutionary Freedom फाइटर्स को अगर हमने समझना है तो वी कैन बेसिकली, आप जानते हैं कि मेरी एक आदत है डिवाइड एंड कॉन्कर स्ट्रैटेजी मैं हमेशा फॉलो करता हूं। तो अगर आप Revolutionary Freedom फाइटर्स, ठीक है, या Revolutionary Freedom Struggle को समझना चाहते हैं तो you can broadly divide this topic into two parts, ठीक है। You can divide this topic into two parts. One will be from late twentieth century लेट ट्वेंटियथ सेंचुरी से लेकर up till the end of First World War, ठीक है, लेट ट्वेंटियथ सेंचुरी से लेकर first world first world war के अंत तक जो रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज हुई, राइट, तो उसको हम डिस्कस करेंगे। एंड द सेकेंड फेज ये होता है नाइनटीन ट्वेंटीज एंड लेटर, ठीक है, नाइनटीन ट्वेंटीज के दौरान और उसके बाद कुछ एक्टिविटीज होती हैं। तो this was a second revolutionary phase of our freedom struggle, ठीक है। तो टू फेजेस में डिवाइड कर सकते हैं। आज के लेक्चर में हमारा phase one is going to be focused upon and we will see different aspects, ठीक है। अब यहां पर शुरू करते हैं लेक्चर को, राइट। तो जो हमारा first phase of revolutionary struggle हुआ, ये first decade of twentieth century में काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट हो गया। इसके पीछे जो मेन कारण बताए जाते हैं वो ये बताया जाता है कि स्वदेशी मूवमेंट में जब डिक्लाइन आना स्टार्ट हो गया, specially after the split of Surat session, उसके बाद जो हमारे यंगर एलिमेंट्स थे उनको कोई रास्ता नहीं दिख रहा था। They were very charged up and they wanted to get rid of British as soon as possible और स्वराज जल्द से जल्द लाना चाहते थे। तो उन्हें यही लग रहा था कि मास स्ट्रगल से भी उतना बात बन नहीं रही, कांग्रेस भी एक शैम्बल्स में है, डिवाइड हो चुकी है, तो अब हमें खुद से कुछ एक्शंस लेने पड़ेंगे, राइट। तो स्वदेशी मूवमेंट का डिक्लाइन एक बहुत बड़ा कारण बना। आगे भी जब हम Revolutionary Struggle पार्ट टू करेंगे तो उसके अंदर भी मैं आपको दिखाऊंगा कि जब जब कोई मास मूवमेंट उसमें एक डिक्लाइन आता है, क्योंकि देखो मूवमेंट के बारे में समझो, बहुत से लोग कहते हैं कि गांधी जी ने मूवमेंट की कॉल दी उसके बाद वापस ले लेते थे, हर बार यही करते थे। See, you are preparing for UPSC, you have to be responsible people. तो आपको इस बात को समझना है कि किसी भी मास मूवमेंट को बहुत लंबे समय के लिए सस्टेन करना मुश्किल हो जाता है। एक आम नागरिक, एक आम व्यक्ति बहुत लंबे समय के लिए धरने पर नहीं बैठ सकता। I hope audio video clear है, एक बार कंफर्म कर दो, ऑडियो और वीडियो एकदम क्लियर होना चाहिए, राइट। आम नागरिक के लिए काफी डिफिकल्ट हो जाता है लंबे समय के लिए बैठना। सो दैट इज वाई जब मासेस में फटीग दिखना स्टार्ट हो रहा है तो तब वहां पर मूवमेंट वैसे भी फिजल आउट हो रही है, तो इज्जत से अपनी मान सम्मान बचाते हुए मूवमेंट को वापस लेना पड़ता है। और मीन वाइल जो पैसिव फेज होता है किसी भी मूवमेंट का, वहां पर देखो क्या होता है, अलग अलग फोर्सेज आ जाती हैं। जैसे गांधी जी कंस्ट्रक्टिव वर्क में काम करना शुरू कर देते थे, फिर कांग्रेस में कुछ एलिमेंट्स होते थे जो काउंसिल इलेक्शंस लड़ते थे, वो कहते थे कि एक नया फ्रंट हम खोलना चाहते हैं जहां पर लेजिस्लेचर में जाकर हम ब्रिटिश को एक्सपोज करेंगे, राइट। एंड इसी के साथ साथ इसी के साथ साथ आ, क्या हो रहा है दैट कुछ ऐसे भी यंगस्टर्स हैं जो मसले को अपने हाथ में ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सिमिलरली स्वदेशी मूवमेंट का जब डिक्लाइन हो रहा है तो यही यंगस्टर्स मसले को अपने हाथ में ले रहे हैं। इसी के साथ साथ जो एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स भी हैं इनकी भी कुछ लिमिटेशंस नजर आनी स्टार्ट हो गई। कांग्रेस में से इनको सस्पेंड कर दिया गया and moreover you know इनका भी देखा गया कि एक्चुअली ब्रिटिश बहुत ज़्यादा ब्रूटल सप्रेशन करना शुरू हो चुका है, राइट। जो एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स के जो तेवर थे, जिस तरीके से इन्होंने बॉयकॉट किया, तो वहाँ पर अभी सत्याग्रह की फिलोसफी या सत्याग्रह की आइडियोलॉजी अभी हम फॉलो नहीं कर रहे, राइट। कोशिश यही थी कि पीसफुल प्रोटेस्ट हो, लेकिन कई जगहों पर वायलेंट हो जाते थे क्राउड या मासेस, और अंग्रेज़ों के पास एक मौका आ जाता था कि वो ब्रूटल सप्रेशन कर दें। इस ब्रूटल सप्रेशन में कई बार हमारे कई आ, आम लोग भी अरेस्ट हो जाते थे, उनके ऊपर मुकदमा चलता था और बहुत ही रिएक्शनरी किस्म के जजेस इन मुकदमों को प्रिजाइड करते थे और ऑब्वियसली आपको पता है कि क्या ही करेंगे, माला तो फूलों की पहनाएंगे नहीं, वो उनको जेल में डाल देते थे, राइट। न्याय होता ही नहीं था, सिर्फ कहने को ये कोर्ट्स होते थे, लॉ कोर्ट्स होते थे, बट न्याय नहीं मिलता था वहां पर। सो कॉन्सिक्वेंटली इन सारी चीज़ों को देखते हुए यंगस्टर्स ने, बारीन्द्र कुमार घोष और अरबिंदो घोष, इन सब ने डिसाइड किया कि भाई बहुत हो गया, अब इनको ईंट का जवाब पत्थर से देना पड़ेगा, ठीक है। एक इफेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन भी नहीं बन पाई थी एंड वही मास स्ट्रगल और हीरोइज्म के बीच में भी डिफरेंस एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स नहीं बता पाए थे। तो अब शुरुआत करते हैं, राइट। Revolutionary Freedom फाइटर्स हमारे कौन थे और कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस ने हमारे इस फर्स्ट फेज में कंट्रीब्यूशन दिया। तो इसकी शुरुआत देखो बंगाल से ही करते हैं, क्योंकि स्वदेशी मूवमेंट के फिजल आउट होने के बैकड्रॉप में ये सारी चीज़ें डेवलप हो रही हैं। तो let us start with Bengal. Moreover Bengal हमारे फ्रीडम स्ट्रगल का भी एक काफ़ी ज़्यादा नर्व सेंटर बन गया था, जिसकी वजह से लॉर्ड कर्जन ने इसको डिवाइड करने का भी सोचा था। सो बंगाल का रुख अपनाते हैं। बंगाल में ऐसा था कि अनुशीलन समिति, अनुशीलन समिति एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन बन गई थी, जिसने कई सारी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज कंडक्ट की, both during and after Swadeshi movement and even during the first world war, right. तो यहां पर अनुशीलन समिति को इसका संस्थापन करने वाले लोग पी मित्रा, परमानाथ मित्रा, राइट, सतीश चंद्र बासु, और इन्होंने कैलकाटा में 1902 में इस अनुशीलन समिति का एक तरीके से एस्टैब्लिश कर दिया था। लेकिन इनिशियली बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ नहीं हो रही, बेस तैयार हो गया और काफ़ी सारे young members they are being roped in into Anushilan Samiti, ठीक है। अनुशीलन समिति में लोग आते जा रहे हैं। जब पार्टीशन ऑफ बंगाल हुई तो वहां पर क्या हुआ कि अनुशीलन समिति के अंदर दो फैक्शंस क्रिएट हो गई, ठीक है, दो फैक्शंस क्रिएट हो गई। पार्टीशन ऑफ बंगाल को लेकर अनुशीलन समिति थोड़ी एक्टिव है, कुछ रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज भी प्लान कर रही है, लेकिन दो फैक्शंस बन जाती हैं, ढक्का अनुशीलन समिति एंड जुगांतर या युगांतर ग्रुप, एक ही बात है, राइट। दिस हैपन्स अप्रोक्सीमेटली 1905 1906 के बीच में हो जाता है। जो ढक्का अनुशीलन समिति होती है उसके लीडर कौन बनते हैं? Pulin Bihari Das. Pulin Bihari Das, he becomes the leader of Dhaka Anushilan Samiti, right. Pulin Bihari Das का मानना है कि हम भारत में मौजूद हैं और भारत में ही हमें अपने आ, जो फ्रीडम फाइटर्स हैं उनका सपोर्ट करना है, रिएक्शनरी जो जजेस हैं या रिएक्शनरी ब्रिटिश ऑफिशियल्स हैं इनकी असैसिनेशन करेंगे टू सेट एन एग्जाम्पल, अंग्रेज़ों के दिमाग में एक टेरर पैदा करेंगे जिससे खुद ही they will be forced to leave the country, right. And moreover हमारे जो मेन स्ट्रीम फ्रीडम फाइटर्स हैं, यानी कि जो कांग्रेस के साथ एसोसिएटेड हैं, मास मूवमेंट को लीड कर रहे हैं, तो उनका भी प्रेशर, दोनों चीज़ें कपल अप होकर यहाँ पर ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर सकती है। हाउएवर यहाँ पर पुलिन बिहारी दास का एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ ओपिनियन अराइज हो जाता है with Aurobindo Ghosh, right. Do we have, no, we have Barindra Kumar Ghosh, ये औरबिंदो घोष के छोटे भाई हैं, right. And Aurobindo Ghosh before he retired and went to Pondicherry spiritual upliftment के लिए, साधु बन गए थे वो बाद में, लेकिन जब तक वो एक रेवोल्यूशनरी थे तब तक औरबिंदो घोष, बरिंद्र कुमार घोष और पुलिन बिहारी दास, इनमें ना डिफरेंस आ गया। डिफरेंस ये आया कि औरबिंदो घोष और बरिंद्र कुमार घोष, इनका मानना था कि हमें एक्चुअली सिर्फ भारत में रहकर नहीं बल्कि भारत से बाहर जाकर फॉरेन कंट्रीज में भी जो भी हम सपोर्ट या हेल्प ले सकते हैं वो सपोर्ट और हेल्प लेकर हमें भारत से ब्रिटिश के अगेंस्ट एक मोर्चा निकालना चाहिए, right. So they were like of the opinion that whichever country is against British we should actually join hands with them and उनके साथ मिलकर हम भारत में हमारे सोल्जर्स, हमारे लोगों को हथियार मुहैया करवाएंगे और एक आर्म्ड रेवोल्यूशन कर देंगे। पुलिन बिहारी दास इस वजह से बहुत ज़्यादा इत्तेफाक नहीं रखते थे इस अप्रोच के साथ एंड कॉन्सिक्वेंटली दो ग्रुप्स बन जाते हैं, ठीक है। इन दो ग्रुप्स में जो आपको चीज़ पता होनी चाहिए वो यही है कि इनके मेन लीडर्स क्या थे, राइट, और कौन से कुछ इंपॉर्टेंट किस्से हैं या केसेस हैं जिनमें यहाँ पर इनका एसोसिएशन है, right. For example Pulin Bihari Das was leading Dhaka Anushilan Samiti. Barra dacoity बड़ी फेमस डिकॉइटी हुई थी 1908 में। बर्रा डिकॉइटी में डक्का अनुशीलन समिति का एक बहुत बड़ा हाथ था। बर्रा डिकॉइटी क्यों जानी जाती है? इसमें ऐसा था कि एक बर्रा जगह है बंगाल में, तो वहां पर एक जमींदार के घर को दिन दिहाड़े लूटा गया था। काफी बड़ी और काफी पॉपुलर इंसिडेंट बना and it was associated with Dhaka Anushilan Samiti, इस वजह से काफी ज्यादा फेमस है ये। इसी के साथ साथ बरेसल कॉन्स्पिरेसी, ये 1913 में हुई थी बरेसल कॉन्स्पिरेसी। इसमें क्या हुआ था कि इस कॉन्स्पिरेसी के अंदर 44 बंगाल रेवोल्यूशनरीज को अरेस्ट कर लिया गया था और फिर उन्हें अलग अलग सेल्यूलर जेल में भेज दिया गया था। यहाँ पर बंगाल की पुलिस को कुछ ऐसे दस्तावेज मिले थे जहां पर उनको ये प्रूफ मिल रहा था that certain revolutionaries they are in a plot, they are entering into a conspiracy with foreign powers, जिससे कि भारत से किंग के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी कर रहे हैं, राइट। किंग क्या है उसका रिप्रेजेंटेटिव, ये गवर्नर जनरल वॉइसरॉय, और ब्रिटिश के खिलाफ बड़ी कॉन्स्पिरेसी हो रही है, राइट, एंड टॉपल डाउन करने की कोशिश की जा रही है। और यहाँ पर प्लान कुछ ऐसा था कि सिपाहियों को, जो भारत के सिपाही हैं, उनकी मदद के साथ एक आर्म्ड रेवोल्यूशन की प्लानिंग हो रही है, राइट। तो बरेसल में ये जो केस है, राइट, बंगाल में ही साउथ ईस्टर्न टिप में, बंगाल के साउथ ईस्टर्न टिप में ये जगह मौजूद है। तो बरेसल के इस जगह पर ये जो कॉन्स्पिरेसी चल रही थी ये फॉइल हो गई, ये पकड़ी गई, जिसमें पुलिन बिहारी दास भी अरेस्ट हो गए और इस अरेस्ट के बाद उनको अंडमान की सेलुलर जेल में भेज दिया गया। 1918 में फिर वो रिलीज हुए थे, ठीक है, नाइनटीन, अराउंड 1917 या 1917, राइट, वहाँ पर इनका रिलीज हुआ था। एक बार फिर से जुगांतर ग्रुप के साथ उन्होंने एक प्लानिंग प्लॉटिंग की थी, उसके बारे में भी थोड़ी देर में बताऊंगा, थोड़ा सा सस्पेंस रखेंगे, राइट। तो ये मेन एक्टिविटीज थी। जुगांतर ग्रुप, राइट, इसका नाम युगांतर से निकलता है। ये एक अखबार था जिसमें रेवोल्यूशनरी आइडियाज को आम जनता के दिमाग में प्रोपेगेट किया जाता था, and this was started by Barendra Kumar Ghosh, ठीक है। मेन लीडर्स बारीन्द्र कुमार घोष, जतिंद्रनाथ मुखर्जी, इनको पॉपुलरली बाघ जतिन भी कहा जाता है, एंड भूपेंद्र नाथ दत्त एंड रास बिहारी बोस ये कहा जाता है। ये ग्रुप मानता था कि भाई हमें फॉरेन पावर्स की हेल्प लेनी चाहिए और जितने हमारे रेवोल्यूशनरीज हैं इन्हें हमें ट्रेनिंग के लिए दूसरे कंट्रीज में भेजना चाहिए। इनफैक्ट यहाँ पर ना जुगांतर ग्रुप के अंडर ही एक सब ग्रुप बन गया, ठीक है। जुगांतर ग्रुप के अंडर एक सब ग्रुप बना, उस सब ग्रुप को कहा जाता था मनिकतला ग्रुप। मनिकतला, ठीक है, मनिकतला ग्रुप। मनिकतला एक जगह का नाम है, बंगाल में ही है, राइट। और यहाँ पर इन लोगों ने एक बॉम्ब फैक्ट्री भी बनाई थी, प्लस इस ग्रुप के कुछ लोगों को इन्होंने दूसरे कंट्रीज में भेजा था for training, right. For example जो फर्स्ट बैच इन्होंने निकाला था, it comprised of Surendra Mohan Bose, right, Gurudit Kumar and Tarakanath Das, जिनको अमेरिका भेजा था, राइट। तो फॉरेन कंट्रीज के साथ कोलैबोरेट करके फॉरेन से कुछ सपोर्ट और पैसा, फंड्स ये सब लेकर ये भारत में रेवोल्यूशन करना चाहते थे, राइट। अब ये रेवोल्यूशन फॉरेन से कैसे हुई इसको अभी हम थोड़ी देर में बताएंगे जब वर्ल्ड वॉर स्टार्ट करेंगे, ठीक है। लेकिन हाँ, ये समझ लो कि मेन लीडर्स कौन है, राइट, उनके नाम एंड uh, कुछ कॉन्स्पिरेसीज के साथ ये भी एसोसिएटेड हैं, राइट, लेकिन उस पर तो हम थोड़ा सा सस्पेंस बनाना चाहते हैं। यहाँ पर अगर कोई नोट्स बना रहा है अपने, तो इस बॉक्स में अगर आप कुछ लिखना ही चाहते हो तो you can write Zimmermann plan, ठीक है, you can write Zimmermann plan. और relatively out of these two associations of Anushilan Samiti, Jugantar group was much more notorious, यानी कि जुगांतर ग्रुप ने ज्यादा बड़े लेवल पर रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज कर रखी हैं। Now let us सी कि इन्होंने क्या किया। 1907 में मदन लाल ढींगरा ने सर बैमफाइल्ड फलर इनकी असैसिनेशन का अटेम्प्ट किया, राइट। बट होता ही जनरली यही था कि अटेम्प्ट करते थे but someone else used to die, right. तो अटेम्प्ट किया था। बैमफाइल्ड फलर कौन थे? ये ईस्ट बंगाल जो नया एक स्टेट बना था under Lord Curzon's minutes, right, तो उसके हिसाब से जो ईस्ट बंगाल था उसके लेफ्टिनेंट गवर्नर थे। दिसंबर 1907 में एंड्रू फ्रेजर, एंड्रू फ्रेजर कौन थे? ये जो बंगाल असल था उसका जो लेफ्टिनेंट गवर्नर था, और इसने कर्जन की हेल्प की थी to chalk out the plan of partition of Bengal, right. तो Curzon, Andrew Fraser and one more person was there जो कि होम सेक्रेटरी भी थे। मुझे कमेंट सेक्शन में उस इंसान का नाम बताइए। जो लोग लेक्चर लगा रहे हैं, जो ये इस सीरीज का फायदा ले रहे हैं, उनको डेफिनेटली पता होगा। I want you guys to tell me in the comment section, main comment section में बताना, लाइव चैट के साथ मेन कमेंट सेक्शन में भी आपका आंसर आना चाहिए that who was the home secretary who helped Lord Curzon to chalk out the plan for partition of Bengal. ठीक है, तो उनके साथ मिलकर इन्होंने बंगाल की पार्टीशन की थी। तो एंड्रू फ्रेजर की ट्रेन चल रही थी, तो उस ट्रेन को डिरेल करने की यहाँ पर कोशिश की थी और इसमें Aurobindo Ghosh, this is Aurobindo Ghosh during his young age, right, and उनके छोटे भाई बारीन्द्र नाथ घोष, राइट, इन्होंने ये अटेम्प्ट किया था। But again right somehow he escaped Andrew Fraser, right, ये बच गए थे। अब सबसे ज्यादा कौन, मतलब highest, most interesting and most notorious conspiracy that took place in the first decade of twentieth century, right, उसकी बात करते हैं, first decade of twentieth century. ठीक है, तो यहां पर क्या हुआ था, what happened exactly here. ठीक है, ये थी मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी केस, राइट। जैसे सेकंड फेज में भगत सिंह का सॉन्डर्स मर्डर केस जितना इंटरेस्टिंग है और उनका सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बॉम्ब फेंकना जितना इंटरेस्टेड है, उतना ही इंटरेस्टिंग ये मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी केस है। डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड क्योंकि इसमें काफ़ी लोग इन्वॉल्व थे और काफ़ी अलग अलग नामों के, अलग अलग नाम से भी जाना जाता है ये case, right. But very important topic, not just for UPSC but also for state civil services exam. And of course many of you who are trying for CSIR, उसका सेक्शनल ऑफिसर का भी पेपर है और इंटेलिजेंस ब्यूरो के ACIO assistant central intelligence officer का भी पेपर है, तो वहां पर भी ये चीज़ काम आ जाती है। बट इसके बारे में बताने से पहले फटाफट आपको सभी को बताना चाहूँगा दैट ये सारी चीज़ें जो हम कर रहे हैं प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एंड आप जानते हैं कि आज़ादी का अमृत महोत्सव हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, जहां पर सरकार टाइम टू टाइम हमारे फ्रीडम फाइटर्स को रिस्पेक्ट दे रही है, राइट, और अलग अलग इवेंट्स हो रहे हैं। So for that matter the phase that we are covering right now is quite important for your prelims 2024। और अगर आप पूरे प्रीलिम्स की प्रॉपर कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी करवाना करना चाहते हैं तो उसमें studyiq ने क्रैश कोर्स स्टार्ट किया है, उसमें आपको काफ़ी फायदा मिल सकता है। ये क्रैश कोर्स की क्लासेस ट्वेंटी सेकेंड जनवरी शाम पाँच बजे से स्टार्ट होने जा रही हैं। एंड इस क्रैश कोर्स में क्या होगा that we cover, we revise entire syllabus. ठीक है, अब उस एंटायर सिलेबस में ऐसा नहीं कि आपकी फाउंडेशन बनाई जा रही है, हर चीज़ को बिल्कुल बाल की खाल उधेड़ी जा रही है, नहीं, सारी चीज़ें दोबारा पढ़ी जा रही हैं। ऑब्वियसली आप अगर 2024 का प्रीलिम्स दे रहे हो तो आपने वो चीज़ें पढ़ रखी हैं ऑलरेडी। अब फोकस हमने करना है उन फैक्ट्स के ऊपर, उन ट्रिविया के ऊपर जिसके ऊपर सवाल बनेगा, स्टेटमेंट बनेगी। ठीक है, ये एग्जाम्पल मैं बार बार देता जा रहा हूँ। जैसे गदर टू भी देखी है बहुत लोगों ने, गदर वन भी देख रखी होगी। ठीक है, वो जो Ashraf Ali, right, hand pump, the famous scene जिसमें सनी देओल ने हैंड पंप उखाड़ दिया था, राइट, तो उसके लिए सबने देखी हुई है मूवी। अब यार वो मूवी की ब्रॉड कहानी तो सभी को पता है, लेकिन अगर मैं कुछ ऐसी बातें आपसे पूछूं कि फॉर एग्जांपल जो सकीना थी अमीषा पटेल की मदर, ठीक है, अमीषा पटेल का कैरेक्टर था सकीना, उसकी मदर का क्या नाम था, किस सीन में उसे रिवील किया गया। अमीषा पटेल का जो कैरेक्टर है वो एक स्कूल कॉलेज में पढ़ते थे जहां पर उन्होंने एक एनुअल फंक्शन पे गाना गाना था, बट सनी देओल ने ओ मैं निकला गड्डी लेके गाना गा दिया, राइट, वो कॉलेज स्कूल का क्या नाम था, ऐसी चीज़ें नहीं याद आती। ठीक है, तो ब्रॉड मूवी याद आ जाती है। तो प्रिपरेशन में भी यही होता है दोस्तों, what happens in preparation that You just go through many things, broad story दिमाग में है, लेकिन जब एमसीक्यू सामने आता है एकदम से शॉक एक झटका लगता है। अब उस चीज़ से रेडी रहना बड़ा ज़रूरी है, अदरवाइज प्रीलिम्स में काफ़ी दिक्कत आ सकती है। तो उसके लिए ही हमारी ये अप्रोच है जिसमें हम पूरे सिलेबस को सेक्शंस में डिवाइड कर दिया है और हर सेक्शन की फर्दर बाइफर्केशन है जो आपको आपके कोर्स में मिल जाएगी। और उसमें यही टारगेट है कि हर क्लास में कुछ टॉपिक्स कवर करते हुए हम इंपॉर्टेंट चीज़ों पर फोकस करेंगे जिस पर सवाल बन सकता है, और हर क्लास के बाद आपको एक टेस्ट भी मिलेगा ऑफ 50 एमसीक्यूज। तो लगभग 75 से ज़्यादा टेस्ट आपके 50 एमसीक्यूज के हो रहे हैं हर क्लास के बाद। इसी के साथ जब पूरा का पूरा आपका ये कंप्लीट हो रहा है तो टेस्ट सीरीज भी आपको मिल रही है इसमें, ठीक है। साथ साथ टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें आठ फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे जनरल स्टडीज के, एंड सी सैट की वर्कशॉप इसमें हो रही है जिससे सी सैट भी प्रिपेयर हो जाएगा, एंड सी सैट के भी आठ फुल लेंथ टेस्ट आपको मिलेंगे। So this is a fool proof plan to prepare very solid for your prelims, ठीक है। हैविंग सेड that, अब मनिकतला बॉम्ब केस के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो uh, इसमें what happens in Maniktala bomb case, सीधा मुद्दे पर आता हूं मैं। ऐसा था कि मुजफ्फरपुर, मतलब मनिकतला को, मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी केस को मनिकतला कॉन्स्पिरेसी केस भी कहा जाता है, प्लीज नोट it down, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इसमें हुआ ये था कि 1908 में मुजफ्फरपुर के पास प्रफुल्ला चाकी, ठीक है, this is Prafulla Chaki and Khudiram Bose, ठीक है, खुदीराम बोस, इन्होंने एक कैरेज के ऊपर, ठीक है, एक कैरेज, एक काइंड ऑफ गाड़ी जिसमें ब्रिटिश जज किंग्सफोर्ड को कैरी किया जा रहा था, इसके ऊपर एक बॉम्ब फेंका, ठीक है। They tried to throw a bomb here, right. अब यार ब्रिटिश जज किंग्सफोर्ड, ये वो जज था जिसने कि स्वदेशी मूवमेंट के टाइम पर बहुत से रेवोल्यूशनरीज एंड बहुत से फ्रीडम फाइटर्स के अगेंस्ट ना बड़ी खराब जजमेंट्स दी थी। So he was a reactionary जज, राइट। सो अनपॉपुलर जज था काफी, तो इस वजह से Prafulla Chaki and Khudiram Bose they targeted Kingsford, ठीक है। अब हुआ ये कि किंग्सफोर्ड बच गया एंड उल्टा दो इनोसेंट इंग्लिश लेडीज, ठीक है, they were they they lost their lives there, right. And it was, यही प्रॉब्लम थी, ठीक है। यहाँ पर एक तो ना फर्स्ट फेज में हम ये भी देखेंगे, इवन सेकंड फेज में भी होगा कि मारने किसी और को जाते थे, मर कोई और जाता था, राइट। जनरली इनोसेंट लाइफ चली जाती थी और उससे क्या होता था, ब्रिटिश को एक प्रिटेक्स्ट मिल जाता था to depict Indians as monsters, right. So that went against us, right. ये एक प्रॉब्लम थी, काफी बड़ी प्रॉब्लम थी, ठीक है। तो इसमें इन्होंने कोशिश की बट दो इनोसेंट लेडीज मारी जाती हैं, राइट। पुलिस एकदम से एक्टिव हो जाती है, राइट। तो on the spot Prafulla Chaki, right, इनकी लाइव फोटो तो मिलती भी नहीं है, I searched very hard, but Prafulla Chaki he shot himself dead, इन्होंने खुद को मार दिया, राइट। एंड खुदीराम बोस, इनको अरेस्ट कर लिया गया था and later he was hanged as well, right. लेकिन ये केस, इसको मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी केस को जब इन्वेस्टिगेट किया जाता है तो ये काफ़ी फैल जाता है।
ठीक है, मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी केस क्यों कहा जा रहा है? Because it happened in Muzaffarpur, right. अब जब इसकी इन्वेस्टिगेशन होती है तो पता लगता है कि ये बॉम्ब आया कहाँ से। पता लगता है कि ये बॉम्ब एक फैक्ट्री से बना है। वो फैक्ट्री कहाँ पे है? मनिकतला में। इस फैक्ट्री को मैनेज कर रहे हैं Bagh Jatin, Bhupendra Nath Dutt and other members of Anushilan Samiti including Barendra Kumar Ghosh. ठीक है, तो वहाँ पर जो बॉम्ब यूज किया गया वो मनिकतला फैक्ट्री में बना है, इसलिए इस केस को मनिकतला बॉम्ब केस भी कह दिया जाता है। अब यहाँ पर बहुत सारे, ठीक है, बहुत सारे जितने ऑलमोस्ट युगांतर ग्रुप के रेवोल्यूशनरीज हैं उनको अरेस्ट कर लिया जाता है, right. The primary one being Aurobindo, the Ghosh brothers, Aurobindo Ghosh and Barendra Kumar Ghosh. तो यहाँ पर औरबिंदो घोष को और इवन बारीन्द्र कुमार घोष को डिफेंड करने के लिए कांग्रेस के Chittaranjan Das, C R Das, he offers as a defence lawyer for Aurobindo Ghosh. अब इसमें क्या होता है कि ब्रिटिश ना बहुत नटोरियसली जितने रेवोल्यूशनरीज हैं इनको टॉर्चर भी कर रही है और कोशिश कर रही है कि इनमें से कोई एक को तोड़ दिया जाए मेंटली, ताकि वो बाकी लोगों के अगेंस्ट विटनेस बन सके। ठीक है, लेकिन अभी भी बहुत से जुगांतर ग्रुप के ऐसे मेंबर्स हैं who are out on the run, उनको पुलिस नहीं पकड़ पाई, राइट। तो इसमें देखो कुछ इंटरेस्टिंग चीज होती है। Note this down on your pens and papers and I would request कि जब भी ये लेक्चर लगाओ पेन और पेपर साथ जरूर रखना to make some important running notes. यहाँ पर एक व्यक्ति, ठीक है, यस ओके, यहाँ पर लिखा हुआ है नरेंद्र गोसायन नाम का एक व्यक्ति, ये विटनेस बन जाता है अंग्रेजों का। अब ये गवाही देगा किसके खिलाफ? औरबिंदो घोष, बारीन्द्र कुमार घोष, इन दो लोगों के खिलाफ ये गवाही देने की कोशिश करेगा, राइट। तो ही turns out as witness for the British. काफी सीरियस बात है, ठीक है। और इसमें क्या है कि केस गवा दिया जाएगा और औरबिंदो घोष, बारीन्द्र कुमार घोष दोनों को सजाए मौत हो सकती है, लेकिन जेल में ही नरेंद्र कुमार, नरेंद्र गोसाइन की असैसिनेशन कर दी जाती है। इनफैक्ट यहां पर एक डीएसपी भी होता है बंगाल पुलिस का by the name of Shamsul Aslam, ठीक है, Shamsul Aslam, he was a DSP in Bengal, right. और ये मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी केस की इन्वेस्टिगेशन कर रहा होता है, राइट। इनको भी असैसिनेट कर दिया जाता है, राइट। बाहर बैठे जो युगांतर ग्रुप के मेंबर्स हैं, they assassinate him as well, right. तो he was leaving the high court and on one such day he was assassinated, right. So case जो है ना उसमें लूप होल्स काफी आ जाते हैं। Consequently C R Das is able to save Aurobindo Ghosh from going into prison, but Barendra Kumar Ghosh को वो नहीं बचा पाते, इनके छोटे भाई को। तो इनिशियली उनको क्या होता है, डेथ सेंटेंस मिलती है, ठीक है। बारीन्द्रनाथ घोष एंड उल्लास्कर दत्त, इन दोनों को यहाँ पर इस केस में डेथ सेंटेंस मिलती है, but due to shortage and lack of evidence this death sentence is later commuted into life in prison, ठीक है।
एंड नरेंद्र गोसाइन को असैसिनेट करने वाले लोग सत्येंद्रनाथ बोस एंड कन्हैयालाल दत्त, ये असैसिनेट कर देते हैं, राइट। तो इसके बाद जुगांतर ग्रुप के ये मेंबर्स, इनको डेथ सेंटेंस तो नहीं मिलता due to certain loopholes, rather they are sent to Cellular Jail in Andaman. ठीक है, क्या अभी तक हमने जितनी बातें की आपको समझ आ गई, right? This is the same question I ask in my P two I batches as well कि कोई गिला शिकवा, कोई चीज़ जो आपको लगा कि ये क्या हो गया वो क्या हो गया, तो पूछ सकते हैं। और P to I batch में ना पता है क्या एक एडवांटेज आपको ये मिलता है that I am very sure कि ये वीडियोस ऑल्दो फ्री में अवेलेबल हैं, you can watch them any time you want, they are always going to be there on YouTube. But class के बाद भी कई बार डाउट्स आते हैं या कुछ ऐसी चीज़ें आ जाती हैं कि यार कौन सी बुक पढ़ूँ, क्या फॉलो करूँ। तो देखो बुक तो मैं कह रहा हूँ कि studyiq की मॉडर्न हिस्ट्री अच्छी बुक है, हम भी उसी से इंस्पायर होकर ये सीरीज चला रहे हैं, तो you can follow that book, right. And बाकी कुछ डाउट्स आते हैं ना, तो P to I में आपको पर्सनलाइज्ड मेंटरशिप मिलती है, that goes a long way in helping you out to resolve your various doubts. और उन डाउट्स के रेजोल्यूशन से क्या होता है कि आप में एंग्जाइटी नहीं आती, when you are not anxious, तो that helps you to improve your performance really well. ठीक है, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प आपको उस लिहाज से भी इसमें मिलती है। ठीक है, and moving on, I hope everything audio video सब कुछ क्लियर है। और चलिए चलते हैं आगे। अब इसमें दिल्ली कॉन्स्पिरेसी केस, ठीक है, this is also associated with Jugantar group, क्योंकि रास बिहारी बोस भी जुगांतर ग्रुप के मेंबर थे, राइट। तो रास बिहारी बोस और सचिन सन्याल, इन्होंने एक बॉम्ब अटैक करने की कोशिश करते हैं ऑन वॉइसरॉय हार्डिंज, वो 1912 में होता है, ठीक है, जब वो न्यू कैपिटल की तरफ बढ़ रहे होते हैं, ठीक है, तो वहां पर उनके ऊपर बॉम्ब अटैक करने की कोशिश करते हैं, but it again gets foiled. Delhi को 12 दिसंबर 1911 में अंग्रेज डिक्लेयर करते हैं एज द न्यू कैपिटल, ठीक है, तो ये अनाउंस कर देते हैं कि हम नई कैपिटल कैलकाटा की जगह अब दिल्ली को बनाएंगे, राइट। और 1912 में जब ये शिफ्ट चल रहा होता है तो वहां पर वॉइसरॉय हार्डिंज पर ऐसा अटैक हो जाता है, राइट। 1911 में जो ओकेजन थी जहां पर ये अनाउंस किया गया वो था दिल्ली दरबार, जहां पर किंग जॉर्ज फाइव की ताजपोशी उसको सेलिब्रेट किया जा रहा था। Now let me talk about that plan, जहां पर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पर जुगांतर ग्रुप के members they were trying to conspire with the revolutionaries abroad in order to ensue or start an armed revolution in India. इसको कहा जाता था जिमरमैन प्लान, ठीक है, क्या कहा जाता था? जिमरमैन प्लान। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पर बर्लिन या जर्मनी के साथ भारत, जो कि ब्रिटिश की कॉलोनी थी, इनके रिलेशंस खराब हो गए। सो कॉन्सिक्वेंटली जर्मनी, क्योंकि उस अब वो कंटेंडर है, कॉम्पिटिटर है ब्रिटिश का, तो he was ready to supply arms, ammunition, training and everything to Indian revolutionaries in order to create you know chaos in India. तो यहाँ पर जर्मनी में बर्लिन कमेटी बनती है और वो बर्लिन कमेटी बाघ जतिन यानी कि जतेंद्रनाथ जतेंद्रनाथ मुखर्जी उनके साथ मिलकर एम करती है कि भारत में एक आर्म्ड रेवोल्यूशन क्रिएट की जाएगी। लेकिन एक ट्रेटर होता है, राइट, प्लान लीक हो जाता है और उस प्लान लीक होने की वजह से जतेंद्र नाथ मुखर्जी ये कहाँ पे हैं, ये बालासोर में, ठीक है, बालासोर में आर्म्स को इकट्ठा कर रहे हैं। तो इन आर्म्स के बारे में अंग्रेजी सरकार और अंग्रेजी पुलिस को पता लग जाता है। जतिन दास को सराउंड कर लिया जाता है from all sides and he is shot dead there, right. क्योंकि वहां पर आर्म्स हमारे रेवोल्यूशनरीज के पास भी हैं, तो एक गन फाइट स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, ये गन वॉर वहां पर क्रॉस फायरिंग शुरू हो जाती है। क्रॉस फायरिंग में जतिन, बाघ जतिन, इनको काफ़ी सारी इंजरीज आती हैं and gradually he succumbs to these injuries, ठीक है। तो सितंबर 1915 में जिमरमैन प्लान ये बेसिकली फेल हो जाता है, ठीक है। अब ये <coughs> रेवोल्यूशनरीज, ठीक है, these revolutionaries they not only committed heroic actions individually, rather इनका ये भी मानना था कि ये आम जनता को, आम जनता को इंस्पायर करेंगे जिससे कि वो भी देश के लिए कुर्बानी दे सकें, कुर्बानी देने के लिए तैयार हों, ठीक है। और ये इनका लिटरेरी पीसेस होते थे, मैगजीन्स होती थी, जर्नल्स होते थे, जिससे लोगों को इंस्पायर करके ये अपनी ऑर्गेनाइजेशन में भी रोप इन कर पाते थे एंड अदरवाइज भी कॉन्ट्रीब्यूशंस होती थी। अंग्रेज़ों की एट्रोसिटीज़ को एक्सपोज किया जाता था एंड मॉरल सपोर्ट कहीं ना कहीं इन लिटरेरी पीसेस में मिलता था। तो इसमें से कुछ फेमस हैं जैसे कि संध्या एंड जुगांतर, ये बंगाल में चलते थे, and Kal it was in Maharashtra, ठीक है। Sandhya and Jugantar in Bengal, Kal in Maharashtra. इसी के साथ साथ there were few more you know the literary pieces और you can say the newspapers और द जर्नल्स, राइट, जो अरबिंदो घोष, बारीन्द्र कुमार घोष इन्होंने स्टार्ट किए थे, ठीक है। तो ये चलो ये आपको होमवर्क देते हैं, studyiq की बुक में एक बार इनको सर्च करके आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। ये आपका होमवर्क है, because along with these lectures if you read study IQ book तो that is going to enhance your grip over this particular subject. चलो आगे बढ़ते हैं, बंगाल की बात कर ली, now let us move to Maharashtra. Maharashtra में ऐसा है कि सबसे critical case late nineteenth century में ही हो गया था, जब 1897 में चापेकर ब्रदर्स ने असैसिनेशन की पूना के plague commissioner Rand and lieutenant Ayerst की, ठीक है। Chapekar brothers, Damodar and Balkrishna Chapekar, right. यहां पर ऐसा था कि पूना में प्लेग एक बीमारी थी, ये फैल गई थी, जैसे कोविड के बारे में आपने सुना होगा, तो पूना में प्लेग बीमारी इट गॉट स्प्रेड. इस स्प्रेड की वजह से क्या हुआ कि सरकार को अब क्या करना चाहिए, एक गुड गवर्नेंस वाली सरकार क्या करेगी जब भी ऐसा कुछ होगा, राइट, तो क्या करेगी सरकार? मुझे कमेंट्स में कुछ लोग बताइए, ठीक है। आप में से काफी लोग कमेंट्स देख रहे हैं and I am getting a feeling कि कहीं कोई टेक्निकल ग्लिच ना हो जिसकी वजह से आपके कमेंट्स नहीं दिख रहे मुझे। So I would request you guys to type something in the comment section, ठीक है। ऑडियो वीडियो क्लियर है, सब कुछ सही चल रहा है, उसी की कंफर्मेशन दे दो। और मुझे ये बताओ कि अगर कहीं पर प्लेग फैला हुआ है तो वहां पर आइडली एक अच्छी सरकार को क्या करना चाहिए, अपने लोगों के लिए मेडिकल सप्लाईज देनी चाहिए, डॉक्टर्स मुहैया करवाने चाहिए, और अगर कोई डिजीज इन्फेक्शियस है तो वहां पर संक्रमित लोगों को असंक्रमित लोगों से थोड़ा सेपरेट करना चाहिए, राइट, आइसोलेशन करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर अंग्रेजों ने कुछ और ही किया। अंग्रेजों ने लाइसेंस कर दिया, अंग्रेजों ने सप्लाईज देना तो दूर, उल्टा जिनको हो रखा था उनको बहुत ब्रूटली सेपरेट कर देते थे। और इसमें ऐसी चीजें देखी गई कि ये जो प्लेग कमिश्नर था पूना का, रैंड भाई साहब, इन्होंने क्या किया, ये प्लेग की चेकिंग के नाम पर लोगों के घरों में घुस जाते थे, राइट। और ऐसी रिपोर्ट्स भी हैं जहां पर वो क्या करते थे कि इन्फेक्शन इन्फेक्टेड लोगों को अनइन्फेक्टेड लोगों से सेपरेट करने के नाम पर वो महिलाओं को अलग कर देते थे, पुरुषों को अलग कर देते थे। और ऐसी रिपोर्ट्स वहां पर मिलती हैं हमें of in the year you know 1897 के आसपास कि वहां पर महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार भी होता था, राइट। क्योंकि ये काफ़ी अनपॉपुलर कमिश्नर था, इसलिए चपेकर ब्रदर्स दामोदर एंड बालकृष्ण ये असैसिनेट कर देते हैं along with his security aide यानी कि लेफ्टिनेंट आईएस, ठीक है। इन दोनों को असैसिनेट कर दिया जाता है, इन पर मुकदमा होता है और उसको कहते हैं पूना कॉन्स्पिरेसी केस, ठीक है। फिर हमारा है मित्र मेला, क्वाइट इंपॉर्टेंट। ऐसा है, आपने वीडी सावरकर का नाम जरूर सुना होगा, विनायक दामोदर सावरकर, राइट, एंड उनके छोटे भाई गणेश दामोदर सावरकर। इन्होंने मित्र मेला के नाम से एक सीक्रेट सोसाइटी ऑर्गेनाइज की और इस सीक्रेट सोसाइटी का यही काम है कि रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज को अंजाम दें, ठीक है। ये 1899 में बन गई थी, right towards the end of nineteen century. लेकिन इसी ऑर्गेनाइजेशन को रिस्ट्रक्चर किया गया और 1904 में अभिनव भारत के नाम से ये ऑर्गेनाइजेशन जानी जाती है। सो मित्र मेला टर्न इनटू अभिनव भारत, ठीक है। Abhinav Bharat was inspired from Young Italy. Young Italy Italian unification के टाइम पर, इटालियन नेशनलिज्म के टाइम पर यंग इटली भी एक सीक्रेट सोसाइटी बनी थी, headed and you know pioneered by Mazzini, इसको वर्ल्ड हिस्ट्री में भी आप पढ़ते हैं। तो उसकी फिलोसफी से और उसके नेशनलिज्म से इंस्पायर होकर इन्होंने मित्र मेला को अभिनव भारत ये नया नाम दे दिया, ठीक है। अब यहां पर नासिक कॉन्स्पिरेसी केस होता है। This is Poona conspiracy case, this is Nashik conspiracy case. Nashik conspiracy case में there is a collector of Nashik known as A M T Jackson. A M T Jackson he was killed by Anant Laxman Kanhere, one of the members of Abhinav Bharat, ठीक है। उसके बाद इनको सजाए मौत हो जाती है एंड ये एक शहीद बन जाते हैं, ठीक है, Anant Laxman Kanhere. And Nashik conspiracy case पे इनका बेसिकली ट्रायल होता है। Before moving ahead let us now see कि आपको कितना आ गया है, ठीक है। क्वेश्चन करते हैं, राइट, बड़े शांति से सब लोग सुन रहे हैं, या फिर मुझे पेड क्लास की काफ़ी आदत पड़ गई है वेयर इन मेनी स्टूडेंट्स उनका हैंड ही खड़ा रहता है हमेशा, हैंड रेज रहता है, हैंड रेज रहता है। फिर मैं कहता हूँ कि हाँ जी भाई माइक खोल लो, राइट। फिर P2I में बोलते हैं कि सर ये नहीं समझ आया, वो नहीं समझ आया। फिर मैं उन्हें कहता हूँ कि अभी पूरा टॉपिक करते हैं, आपको तब भी अगर कुछ समझ ना आए फिर पूछना, टॉपिक एंड में सब कुछ समझ लग जाता है, ठीक है। बट पार्टिसिपेशन काफ़ी थोड़ी सी ढीली लग रही है मुझे, ठीक है, थोड़ा सा एक्टिव हो जाओ सब जने। ये सारी चीज़ें जितनी हम कर रहे हैं this is very important for prelims too.
तीन स्टेटमेंट्स हैं, करेक्ट स्टेटमेंट पूछी गई है। पहली statement, Mitra Mela was a home rule group organised by Bal Gangadhar Tilak. नहीं जी, ये तो सावरकर जी के साथ एसोसिएटेड है, तो पहली स्टेटमेंट गलत हो गई। Sandhya in Maharashtra and Kal in Bengal were newspapers that advocated revolutionary nationalism. Again ये भी फॉल्स है। संध्या जो था वो कहाँ पे था? बंगाल में, ठीक है। संध्या युगांतर ये बंगाल के न्यूज़पेपर हैं। काल जो था ये महाराष्ट्र में था, ठीक है। Sandhya in Bengal and Kal in Maharashtra, तो ये इंटरचेंज कर दिए, तो ये स्टेटमेंट भी फॉल्स हो गई। Anushilan Samiti was a revolutionary group active in Dhaka. Yes, जो जुगांतर ग्रुप था, पहले तो ये समझ लेना कि उसका जो हेडक्वार्टर थे ना वो कैलकाटा में थे, राइट। ढक्का अनुशीलन समिति जैसा इसका नाम है वैसा इसका हेडक्वार्टर था, वो ढक्का में था। अब अनुशीलन समिति की यहाँ पे बात की जा रही है, पर्टिकुलरली जुगांतर ग्रुप की बात नहीं की जा रही है। एंड वैसे भी अगर जुगांतर ग्रुप की भी बात करें तो वो भी डक्का में एक्टिव थे, राइट। जस्ट because Dhaka Anushilan Samiti के हेडक्वार्टर्स डक्का में है इसलिए कह देना कि नहीं जी वहां पर जुगांतर ग्रुप जा नहीं सकता, ऐसा नहीं था। बंगाल में एक्टिव थे, इनफैक्ट ये तो अपने रेवोल्यूशनरीज को बाहर भेज रहे थे, राइट। सो ये ट्रू है। तो आंसर क्या बन जाएगा? Tell me in the comment section everyone, what's the answer? The answer is option B, ठीक है। सिर्फ थ्री ही है जो करेक्ट है। चलो, हमने काफी सारे कॉन्स्पिरेसी केसेस को पढ़ा है, राइट। अब देखो, पहले के टाइम पर थोड़ा सा about two to three years ago इस तरह के क्वेश्चन आ जाते थे मैच में, जहां पर आपको कुछ पेयर्स दिए होते थे and you had to identify which one is correct. Now days you are asked that how many are correct, तो एग्जैक्टली पता होना चाहिए कि कौन सा पेयर करेक्टली मैच है। तो पूना कॉन्स्पिरेसी केस बताओ, पूना कॉन्स्पिरेसी केस प्रफुल्ला चाकी, क्या ये पूना कॉन्स्पिरेसी केस था? पूना कॉन्स्पिरेसी केस तो चापेकर ब्रदर्स का था, दामोदर एंड बालकृष्ण, तो ये तो फॉल्स हो गया। और प्रफुल्ला चाकी वाला केस कौन सा था? मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी केस, ठीक है, तो ये फॉल्स हो गया, ये गलत है। मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी रास बिहारी बोस, ठीक है, एंड अलीपुर कॉन्स्पिरेसी इसमें बारीन्द्र कुमार घोष। देखो इसमें ऐसा है that the correct answer is option C, ये भी गलत है, ठीक है। मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी केस में रास बिहारी बोस का इतनी इन्वॉल्वमेंट, डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं थी, राइट, बट बारीन्द्र कुमार घोष की डेफिनेटली थी, right. He was you know kind of mastermind behind Muzaffarpur conspiracy case, because जो बॉम्ब था वो उस फैक्ट्री से आ रहा था जिसमें बारीन्द्र कुमार घोष की काफी अच्छी खासी इन्वॉल्वमेंट थी। Now what is this Alipore conspiracy case, ये डाउट आ सकता है। अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस क्या था? What was Alipore conspiracy case? तो एक्चुअली जो मुजफ्फरपुर में इंसिडेंट हुआ, जो उसका केस चला, जो उसका ट्रायल चला, वो चला अलीपुर के सेशंस कोर्ट में। इसलिए मुजफ्फरपुर कॉन्स्पिरेसी केस के तीन नाम हैं, Muzaffarpur conspiracy case, Maniktala bomb case and the third one is Alipore conspiracy case. तीनों एक ही चीज है, ठीक है, ये बात याद रखना, right. Muzaffarpur conspiracy case it took place in Muzaffarpur, Maniktala क्योंकि बॉम्ब मनिकतला में बना, एंड अलीपुर क्योंकि ट्रायल जो था उनका अलीपुर के सेशंस कोर्ट में हुआ था, ठीक है। So that is why बरिन कुमार घोष ये एसोसिएटेड थे, तो अलीपुर कॉन्स्पिरेसी केस ये भी करेक्ट फैक्ट है। चलिए अब थोड़ा सा बाहर निकलते हैं, ठीक है, भारत से भी बाहर निकलने की कोशिश करते हैं और थोड़ा सा पंजाब की साइड चलते हैं। तो पंजाब में देखो लाला लाजपत राय एंड भगत सिंह के चाचा जी, they were quite active, right. For example Ajit Singh who was Bhagat Singh चाचा, अंकल, इन्होंने भारत माता सोसाइटी स्टार्ट की थी, राइट। ये भी एक एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन थी एंड uh, इनको एक और नाम से जाना जाता है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से Bharat Mata society and the other name of this society that is important. ये नाम क्या है? अंजुमाने मोहसेबाने वतन। और कहां पर इनका बेस था? लाहौर। और एक अखबार इन्होंने निकाला नेम्ड भारत माता, और उसी जैसे जुगांतर भी अखबार के नाम पर ही वो ऑर्गेनाइजेशन का नाम बन गया ना, उसी तरह इनका भारत माता ये अखबार आता था और इसी के इर्द गिर्द इनका भी ये ग्रुप बन गया, ठीक है। अब हमारे कई रेवोल्यूशनरीज बाहर अब्रॉड भी जाते हैं और वहां पर भी ये सीक्रेट सोसाइटीज एस्टैब्लिश करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारी होम रूल सोसाइटी बनती है इन 1905 बाय श्यामजी कृष्ण वर्मा, जो स्टार्ट करते हैं इंडियन होम रूल सोसाइटी, जिसको इंडिया हाउस भी कहा जाता है, ठीक है। And it acts as student for Indian, it's acts as a centre for Indian students and you know served as residence for them to promote nationalist views, right. London में ये बनती है, इंग्लैंड में। एंड श्यामजी कृष्ण वर्मा एक जर्नल भी स्टार्ट करते हैं द इंडियन सोशोलॉजिस्ट के नाम से, जहां पर इनके विचार और इंस्पिरेशन कई यंग नेशनलिस्ट लीडर्स को भी मिलते हैं, ठीक है। This is a book, right, sorry a journal by Shyamji Krishna Varma, right. इसी के साथ Curzon Wyllie, this is not Curzo, this is Curzon Wyllie, right. ये एक ब्रिटिश ऑफिशियल है। Now he is not Lord Curzon, remember this thing, Lord Curzon नहीं है ये, ये एक ब्रिटिश ऑफिशियल है other than Lord Curzon. Madan Lal Dhingra who is member of India House, ठीक है, इंडिया हाउस के मेंबर होने के नाते वो क्या करते हैं, कर्जन वाइली की 1909 में असैसिनेशन कर देते हैं। He was a reactionary bureaucrat, so he gets assassinated in 1909, right. इसके बाद लंदन से बाहर निकलते हुए यूरोप के दूसरे कंट्रीज में अगर हम जाएं तो वहां पर फ्रांस एंड जिनेवा ये भी इंपॉर्टेंट बेस बन गए थे हमारे रेवोल्यूशनरीज के। फॉर एग्जाम्पल मैडम बीकाजी कामा, ठीक है, पॉलिटी जो पढ़ते हैं वहां पर भी आप इनका रेफरेंस जरूर सुनते होंगे, राइट। मैडम बीकाजी कामा, इन्होंने पेरिस और जिनेवा को अपना बेस बना लिया। एंड इवन भगत सिंह के जो चाचा जी थे वो भी उनके पीछे पुलिस पड़ी हुई थी, तो पंजाब को छोड़ के वो भी यूरोप चले गए थे। And again he was operating from Paris and Geneva, right. तो वहां से इनकी एक्टिविटीज कंडक्ट होती हैं। और मैडम बीकाजी कामा एक अखबार स्टार्ट करते हैं नोन एज वंदे मातरम, ठीक है। तो स्वदेशी मूवमेंट के टाइम पर मैंने आपको बताया था कि वंदे मातरम ये एक लोगो, एक मोटो बन गया था, not logo, it was a motto of Swadeshi movement. और इस मोटो से इंस्पायर होकर काफ़ी लोगों ने न्यूज़पेपर्स निकाले थे। और अरबिंदो घोष ने भी वंदे मातरम के नाम से अखबार निकाला था, उनसे इंस्पायर होकर लाला लाजपत राय ने पंजाब से वंदे भारत के नाम से अखबार निकाला था। अंग्रेजों ने मूवमेंट को क्रश करने के लिए इन दोनों अखबारों को बैन कर दिया था, और ताकि ये विचार इनके पब्लिश होते रहें तो मैडम बीकाजी कामा ने पेरिस से वंदे भारत अखबार निकालना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो ये इसकी कहानी है। उसके बाद वर्ल्ड वॉर के टाइम पर जब वर्ल्ड वॉर आने वाली थी तो आपको पता है कि जर्मनी के साथ रिलेशंस काफ़ी ज़्यादा डिटीरियोरेट हो रहे हैं और जिमरमैन प्लान, इसकी कॉन्स्पिरेसी हमने की थी कि भारत के बंगाल रेवोल्यूशनरीज में से Bagh Jatin, he was coordinating with the revolutionaries abroad, और आइडिया ये था कि आर्म्स, एम्यूनिशंस एंड फंड्स को भारत पहुंचाया जाएगा, जिससे कि एक आर्म्ड रेवोल्यूशन से अंग्रेजों को खदेड़ दिया जाएगा। तो यहाँ पर इस चीज़ को अंजाम देने के लिए बर्लिन में भी हमारी प्रेजेंस होनी ज़रूरी है, राइट। तो वहां पर वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, उन्होंने बर्लिन में अपना बेस बनाया and Virendranath Chattopadhyay was responsible for setting up this Berlin committee, ठीक है। इसी के साथ लाला हरदयाल, राइट, इन्होंने मिलकर जिमरमैन प्लान बनाने की कोशिश की, राइट, जिमरमैन प्लान को अंजाम देने की कोशिश की, but ultimately it was foiled and everything went down the drain, ठीक है। वो एक गद्दार निकल गया जिसने प्लान को लीक कर दिया और सब कुछ प्रॉब्लम में आ गया, राइट। नॉर्थ अमेरिका में भी हमारे रेवोल्यूशनरीज वहां पर भी मौजूद हैं। 1907 में यहां पर निकलता है सर्कुलर ऑफ लिबर्टी, जिसको रामनाथपुरी पब्लिश करते हैं, राइट, एंड सर्कुलर आज़ाद के नाम से भी इसको जाना जाता है। जीडी कुमार, जैसे इंडिया हाउस बना था ना यहाँ पर, जैसे इंडिया हाउस बना था लंदन में, जीडी कुमार स्वदेश सेवक होम बनाते हैं, ठीक है। जीडी कुमार मेक्स स्वदेश सेवक होम, ठीक है, Swadesh Sevak home by GD Kumar, right. और इसी से मिलता जुलता ना एक और नाम है, उसमें ना कंफ्यूजन हो जाती है बच्चों को कई बार। देखो पुलिन बिहारी दास का मैंने आपको बताया कि उनको अरेस्ट कर लिया गया था, राइट, एंड उसके बाद उनको रिलीज कर दिया गया था। रिलीज करने के टाइम पर जिमरमैन प्लान में पार्ट लेने के लिए जुगांतर ग्रुप ने उनको कहा, बट वो नहीं प्लान, उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया। अलॉन्ग विद that जब नाइनटीन ट्वेंटीज़ का दशक स्टार्ट होता है तो गांधी जी पिक्चर में आ चुके हैं, लेकिन गांधी जी पर पुलिन बिहारी दास को इतना भरोसा नहीं है उनके टैक्टिक्स पर। So at this point of time Pulin Bihari Das starts a new organization and he founds, he lays foundation of Bharat Sevak Sangh, ठीक है, ये भारत सेवक संघ, राइट, ये 1920 बाय पुलिन बिहारी दास, ठीक है। अब लोग भारत सेवक संघ और स्वदेश सेवक होम इनको कंफ्यूज कर देते हैं, I don't know why, दोनों अलग अलग चीजें हैं, ठीक है। This is by Pulin Bihari Das in 1920, this is by Ram, this is by GD Kumar, ठीक है। जीडी कुमार स्वदेश सेवक होम बनाते हैं और कहां पर बनाते हैं? कनाडा में, ठीक है, this is in Canada, Vancouver, right. और यूनाइटेड इंडिया हाउस बनता है सिएटल में, इन यूएस। तो इसमें जीडी कुमार और तारकानाथ दास दोनों की इन्वॉल्वमेंट है, ठीक है। तारकानाथ दास एक अखबार भी स्टार्ट करते हैं by the name of Free Hindustan, and GD Kumar Gurmukhi में स्वदेश सेवक के नाम से एक अखबार स्टार्ट करते हैं। Gurmukhi is the language in which Punjabi is written. जैसे स्वदेश सेवक को हिंदी में आप लिखोगे तो कुछ ऐसे होगा, ठीक है, स्वदेश, राइट, सेवक, पंजाबी में ये बन जाएगा या गुरुमुखी में बन जाएगा ये, स्वदेश सेवक, ठीक है, दिस इज गुरमुखी, ठीक है, the Punjabi language is written like this, ठीक है। तो नॉर्थ अमेरिका में भी हमारी एक्टिविटीज चल रही हैं। अब आगे देखो दोस्तों, मैं बढ़ूँ इससे पहले मैं बता दूँ कि see we are trying to cover all these topics quite comprehensively, right. अगर आप अपना पूरा UPSC की प्रिपरेशन को कॉम्प्रिहेंसिवली करना चाहते हैं तो studyiq का P2I बैच आपकी काफ़ी मदद कर सकता है। This is a one stop solution for your entire UPSC preparation. Reason being कि आपको यहाँ पर बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट करवाया जाता है, राइट। एनी वन जिसका ह्यूमैनिटी से काफ़ी देर से नाता टूट गया था, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से है, या उन्होंने बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट करना है, कुछ भी ज़्यादा नहीं पता फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में या इकोनॉमी के बारे में, ज्योग्राफी के बारे में, तो उनका बेस काफ़ी स्ट्रांगली यहाँ पर कवर करवाया जाता है through our foundation classes, right. धीरे धीरे एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट से उठते उठते हम स्टैंडर्ड बुक्स के लेवल पर आ जाते हैं in our classes, through our live classes, and then हम करंट अफेयर्स की भी वैल्यू एडिशन करते हैं एंड वी आर रेडी, हमारा बेस प्रिपेयर हो जाता है। उसके बाद ये पूरा बेस हम दोबारा से रिवाइज करते हैं इन आर क्रैश कोर्स, जो इस बैच के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जा रहा है, राइट। तो क्रैश कोर्स में जैसा मैंने आपको बताया प्रीलिम्स पर फोकस होता है, टेस्ट सीरीज मिलती है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस बहुत रिगरस होती है and you are prelims ready, right. Budget economic survey की भी स्पेशल क्लासेस लगाते हैं, मैथ्स की स्पेशल क्लासेस यहाँ पर लगती हैं, ठीक है। Once that component is done, then जिनका प्री क्लियर हो जाता है अब उनको हम एक्स्ट्रा अटेंशन देते हैं, because we don't want to leave any stone unturned for those students who are serious enough और वो प्री क्लियर करते हैं, ठीक है। तो हमारे ऑफलाइन एस्टैब्लिशमेंट है इन दिल्ली एनसीआर, जहाँ पर हमारे साथ ही रहते हैं आप, राइट। एंड वहाँ पर आपकी ऑफलाइन फिर क्लासेस लगती हैं, इमीडिएटली आपको फीडबैक मिलता रहता है on your performance, on your strategy, right, on your answers that you write, right. हफ्ते में आपकी छः क्लासेस होती हैं, तीन दिन पूरा सिलेबस फिर से मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से रिवाइज करेंगे, दो दिन रिगरस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे, एक दिन करंट अफेयर्स के चीज़ों को कैसे आंसर में यूज़ कर सकते हैं वो मेंस के एडवांस कोर्स के टाइम पर होगा, ठीक है। और इंटरव्यू में भी पूरी गाइडेंस मिलती है। So you can avail all this only in rupees twenty four thousand. Apply the code C S live, तो उससे थर्टी सिक्स थाउजेंड के कोर्स पर बारह हज़ार का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। हमारा न्यू बैच परसों से स्टार्ट होने जा रहा है, 17 जनवरी से न्यू क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। सुबह आठ बजे का बैच है, इसमें एनरोल कर लेना, राइट। कोई भी अगर आपको दिक्कत है तो टेलीग्राम के ऊपर, right, C S live group, search C S live space G R O U P, Telegram पर सी एस लाइव ग्रुप आप ज्वाइन कर लीजिए, राइट। वहां से मेरे साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो do join C S live group on Telegram, और कोई भी डाउट है तो पूछ लेना, ठीक है। अब यहाँ पर आपको वैसे बता दूं कि पूरा सिलेबस जो आपकी फाउंडेशन है 18 जनवरी 2025 से पहले, राइट, कंप्लीट हो जाएगा, जिसमें डेली बेसिस पे आपकी हम आंसर राइटिंग भी करवा रहे हैं, वो चेक भी हो रहा है, उससे इंप्रूवमेंट भी आ रही है। हर हफ्ते आपके एमसीक्यूज भी हो रहे हैं, apart from the crash course हर हफ्ते वैसे भी आपके एमसीक्यूज की प्रैक्टिस हो रही है। So our focus is to make you capable enough that you are able to solve the question, because no one is going to ask you, कोई नहीं पूछने वाला कि आप कितने घंटे पढ़ते थे, क्या पढ़ते थे, राइट, कहाँ से पढ़ते थे, आपको जज किया जाता है आंसर सॉल्विंग कैपेबिलिटी पे। सो इन दो चीज़ों से हमारा उसी पर फोकस है। And you also get mentorship, जिसमें पर्सनलाइज मेंटरशिप मिलती है, यानी कि आपको एक डेडिकेटेड पर्सन का कॉन्टैक्ट मिलेगा। This is someone who has cleared prelims and mains, right, and वो उनका एक्सपीरियंस है UPSC में, वो जानते हैं कि आप कौन सी दुविधाओं से झेल दुविधा झेलते हैं और आपके सोल्यूशन के बारे में उसमें वो बात करेंगे, ठीक है। किसी भी तरह की गाइडेंस इन मेंटोर से आपको मिल जाएगी, right. So this is quite a wonderful batch, one stop solution है for your entire UPSC preparation. Do enroll, right, and discount के लिए CSLIVE ये अप्लाई कर सकते हैं। Moving ahead, let's talk about a very important chapter in our freedom struggle, which is Ghadar movement. Ghadar movement की शुरुआत, ठीक है, ये शुरुआत होती है हिंदी एसोसिएशन के बनने से, राइट। 1912-13 में भारतीय कम्युनिटी नॉर्थ अमेरिका में जाकर सेटल होती है और वहां पर हमारे जो रेवोल्यूशनरीज हैं लेड बाय लाला लाला हरदयाल, ठीक है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं जिसका नाम होता है हिंदी एसोसिएशन। इसको पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन भी कहा जाता है, हिंदी एसोसिएशन और पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन। इसके अंदर जब पहली मीटिंग होती है तो सोहन सिंह बाखना, ठीक है, सोहन सिंह बाखना इनको इलेक्ट करते हैं as the president, and Lala Hardayal he provides the leadership, right, he provides as the mind behind the Hindi association, तो ये बनते हैं जनरल सेक्रेटरी। 1913 में इस हिंदी एसोसिएशन का नाम चेंज हो जाता है, ये बन जाती है हिंदुस्तान गदर पार्टी, ठीक है, हिंदुस्तान गदर पार्टी, क्योंकि इसी वीकली न्यूज़पेपर के इर्द गिर्द इसका नाम बन जाता है, ठीक है। जैसे भारत माता अंजुमान मोहसिबान वतन, ठीक है, काफी डिफिकल्ट नाम है, तो ये कहते थे हमारा अखबार तो है ही है भारत माता, भारत माता से हमें लोग जान रहे हैं, ठीक है, तो हम भारत माता सोसाइटी बना देते हैं। जैसे अब देखो हमारा यूट्यूब चैनल है studyiq का, तो उस studyiq का यूट्यूब चैनल क्या है, studyiq, राइट। अब मैं आपको बोलूं कि actually we are part of something, right, हमारा जो कॉर्पोरेट नेम या अदरवाइज है that is something called Metis Eduventures private limited, ठीक है, आपको पता ही नहीं लगेगा कि ये क्या है भाई, राइट। तो हमें जिस चीज से जाना जाता है so we are using that as our name. यहाँ पर भी वही चीजें हो रही हैं, जिस माउथ पीस, जो इनका माउथ पीस है, अखबार है, उसी के नाम पर ही अपनी ऑर्गेनाइजेशन का नाम दे देते थे, ठीक है। अब यहाँ पे द गदर के नाम से अखबार आता था, तो हिंदी एसोसिएशन या फिर पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन ये बन गई <coughs> हिंदुस्तान गदर पार्टी, ठीक है। हेडक्वार्टर्स इनके कहां पर है, San Francisco. Tell me in the comment section, San Francisco North America की ईस्टर्न कोस्ट पर है कि वेस्टर्न कोस्ट पर है, ये मुझे आप कमेंट्स में बताएंगे, and not in the live chat, ये मुझे एक्चुअल वीडियो के कमेंट सेक्शन में नीचे बताना है आपने, ठीक है। सैन फ्रांसिस्को में हेडक्वार्टर्स हैं। अब देखो इनके साथ एक इंसिडेंट होता है, राइट। इनका प्लान है, इनका प्लान नहीं, खैर पहले एक कोमागाटा मारू इंसिडेंट होता है, उसके बाद गदर रेवोल्यूशन की प्लानिंग होती है विच गेट्स फॉइल्ड अगेन। तो कोमागाटा मारू इंसिडेंट कुछ ऐसा है कि आज की डेट में भी बहुत से Gujaratis and Punjabis they are very much eager to go abroad in search of better life and better opportunities, right. तो ये चीज़ आज की नहीं है, ये ट्वेंटियथ सेंचुरी में भी होता था। तो बहुत से पंजाब से लोग, राइट, वो एक बेहतर ज़िंदगी के लिए कनाडा जाना चाहते थे, राइट। तो वो एक जापानीज शिप जिसका नाम था कोमागाटा मारू, इसको चार्टर करते हैं। चार्टर करने वाले व्यक्ति का नाम होता है Gurdit Singh, a person called Gurdit Singh. ये इस शिप को चार्टर करते हैं, राइट, जैसे चार्टर्ड प्लेन होता है, तो ये Gurdit Singh hires this ship, right. और इसके अंदर हमारे 352, थ्री नहीं 376 थे, right, 376 Punjabis, they are going from Hong Kong to Vancouver, right. तो डायरेक्टली वैंकूवर जाने में दिक्कत थी, तो पहले ये हांगकांग जाते हैं, ठीक है, और वहाँ से ये वैंकूवर जाएंगे और बेहतर लाइफ वहाँ पर जीना चाहते हैं, राइट। लेकिन जब ये कनाडा पहुँचते हैं, क्योंकि कनाडा ब्रिटिश कॉमनवेल्थ का पार्ट भी था, राइट, एंड रिलेशंस अच्छे थे बेसिकली, तो वहाँ पर इन 376 में से 352 सवारियों को कह दिया गया कि you are not allowed to step here, go back to your country, right. तो दो महीने के लिए यहाँ पर <coughs> इनको पहले तो रोक के रखा। जस्ट इमेजिन आप कहीं पर जाते हैं और वहाँ पर दो महीने के लिए, राइट, कहीं पर जाते हो, दो महीने के लिए आपको रोक दिया जाता है, राइट, और उसके बाद आपको वापस टर्न कर दिया जाता है, right. And Canada they were under influence of British, तो यहाँ पर इनको कहा जाता है कि अब वापस जब जाओगे तो हांगकांग या जापान नहीं जाना, ठीक है, आपको क्या करना है, कैलकाटा में बजबज पोर्ट पर you will have to dock yourself. होता ही है कि एक्चुअली ये जापान ही वापस जा रहे होते हैं, because people, these people 352 passengers, they are not in a mood to go back to India which is under the slavery of British. तो ये क्या करते हैं, ये जापान की तरफ जा रहे होते हैं, लेकिन first world war it breaks out. जैसे ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ब्रेकआउट होती है तो इस शिप में क्योंकि इंडियन सब्जेक्ट्स हैं, इनको इमीडिएटली क्या दिया जाता है कि आप कैलकाटा में, सिर्फ कैलकाटा में अपनी शिप को पोर्ट करोगे और डॉक करोगे, क्योंकि यहाँ पर अंग्रेज़ों को भी खतरा है कि कहीं हमारे ही सब्जेक्ट्स, हमारे कॉलोनियल सब्जेक्ट्स दूसरे कंट्रीज के साथ मिलकर हमारे खिलाफ कॉन्स्पिरेसी ना कर दें। तो जापान की जगह कहा कि नहीं, देश में ही रहोगे अब, कोई बाहर नहीं जाएगा, राइट। तो कैलकाटा में सितंबर 1914 को ये शिप एंकर कर दी जाती है और यहाँ पर इनको कहा जाता है कि ट्रेन में बैठो और पंजाब में चलो वापस, राइट। तो पंजाबियों का यहाँ पर कनाडा जाने का सुनहरा सपना वो इम्पैक्ट हो जाता है एंड कॉन्सिक्वेंटली यहाँ पर इनको गुस्सा आ जाता है, राइट, झड़प होती है और उस झड़प में क्या होता है कि 22 लोगों की हत्या हो जाती है, राइट। तो ये ब्रिटिश का नोटोरियस कैरेक्टर एक तरीके से उजागर होता है। तो Ghadar party which is in North America ये डिसाइड करती है कि इनका हमने बदला लेना है, राइट। तो ये डिसाइड करते हैं कि 21 फरवरी 1915 में हम रेवोल्यूशन करेंगे भारत में और आर्म्ड रेवोल्यूशन से राइट। आर्म्ड रेवोल्यूशन से हम अंग्रेजी राज को खत्म करेंगे। तो प्लान होता है कि 21 फरवरी 1915 को पंजाब में ना जगहें मौजूद हैं, फिरोजपुर, ठीक है, आई होप आपको पता होगा Ferozepur, it's actually my birth place Ferozepur, right. ये हुसैनी वाला बॉर्डर, जो पाकिस्तान के साथ हुसैनी वाला बॉर्डर लगता है, तो उसके, उसके बिल्कुल एडजेसेंट डिस्ट्रिक्ट जो है दैट इज फिरोजपुर। लाहौर, ठीक है, अमृतसर का ही ये ट्विन सिटीज इनको कहा जाता था, अमृतसर एंड लाहौर। तो Lahore and Rawalpindi, this is again आज की डेट में पाकिस्तान में। तो यहाँ पर ब्रिटिश आर्मी के गैरिजन्स थे, यानी कि मैगजीन्स या फिर कहें कि आर्मरीज थी। इन आर्मरीज को रेड करना था, यहाँ से लूटे गए हथियार को रेवोल्यूशनरीज तक पहुंचाना था, जिससे आर्म्ड मूवमेंट करवानी थी। लेकिन लास्ट मोमेंट पे गद्दारी की वजह से, ट्रीचरी की वजह से ये प्लान भी चौपट हो जाता है, राइट। एंड जितने रिबेलियस रेजिमेंट्स होते हैं, ठीक है, कि ये गैरिजन्स में ना एक्चुअली जो हमारे भारतीय सिपाही भी हैं उनको भी इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की जा रही थी कि वो रेवोल्यूशनरीज का साथ दें और अंग्रेज़ों को इस वीक पॉइंट पे जब वॉर चल रही है वहाँ से भारत से निकालें। तो यहाँ पर जो गैरिजन्स, जो रेजिमेंट्स थी जिन्होंने साथ देने की कोशिश की हमारे गदर रेवोल्यूशनरीज की, तो उनको डिसबैंड कर दिया जाता है। जो गदर लीडर्स भारत में होते हैं उनको अरेस्ट कर दिया जाता है एंड 45 लोगों को यहाँ पर फांसी की सज़ा मिलती है। रास बिहारी बोस ये भी कोऑर्डिनेट कर रहे थे सारी एक्टिविटीज़, ये जापान चले जाते हैं, राइट। सचेंद्रनाथ सन्याल इनको देश निकाला मिल जाता है और रास बिहारी बोस अब जापान जाकर इंडिया लीग सेटअप करेंगे। उसके बाद आईएनए के साथ उसका मर्जर होगा, जिसके बाद आगे जाकर सुभाष चंद्र बोस उसकी कमांड संभालेंगे। वो कहानी आगे के लिए, लेकिन अभी ही फ्लाइज टू जापान और वहां से मूवमेंट को जारी रखने की कोशिश करेंगे। गदर ट्रायल, ठीक है, जो गदर कॉन्स्पिरेसी के खिलाफ जब लोगों के ट्रायल हुए ये लाहौर के कोर्ट में हुए थे, ठीक है, तो वहां पर इस वजह से इसको फर्स्ट लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस भी कहा जाता है। Because there is another second Lahore conspiracy case. Second Lahore conspiracy case deals with Bhagat Singh and Saunders murder, ठीक है, और उसके साथ और भी चीजें अटैच हो जाती हैं, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का बॉम्ब एटसेट्रा, ठीक है। So this is about the first, ये है हमारा first phase of revolutionary struggle. I hope ये लेक्चर आपको अच्छा लगा। पीडीएफ्स के लिए आप CSLIVE group ज्वाइन कर लीजिएगा, राइट। एंड पीडीएफ्स क्या यार, मैं सजेस्ट करूंगा आप studyiq की बुक खरीदो। इन लेक्चर्स को लगाने के बाद दो चीजें आपने करनी है, एक तो साथ साथ नोट्स बनाया कीजिए एंड सेकेंडली बुक जरूर ले लो, राइट। और जो कॉरेस्पॉन्डिंग टॉपिक्स हैं वो बुक से आप एक बार रीड कर सकते हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस करते हैं। Where were the Ghadar revolutionaries who became active during outbreak of World War One based? Central America, North America, West America, South America. North America में बेस्ड थे, बी इसका करेक्ट आंसर है, राइट। अगला क्वेश्चन, गदर क्या था? ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ये UPSC में एक बार पूछा जा चुका है कि गदर क्या थी। Revolutionary Association of Indians with headquarters at San Francisco, nationalist organisation operating from Singapore, militant organisation with headquarters in Berlin और communist movement of India's freedom with headquarters at Tashkent. तो इसका आंसर ए बनेगा, ठीक है। अदरवाइज अगर यहाँ पर अखबार लिख दिया जाता फिर काफी गड़बड़ हो जानी थी, वो डिफिकल्ट क्वेश्चन हो जाता, ठीक है। तो ये रेवोल्यूशनरी एसोसिएशन थी, हिंदुस्तान गदर एसोसिएशन, ठीक है।
Who was the leader of Ghadar Party? Right, हमने पढ़ लिया Lala Hardayal. He was the mastermind behind the organization of Ghadar movement and Ghadar Party. So आज के लेक्चर में दोस्तों इतना ही। एंड आपको अगर studyiq का कोई भी कोर्स लेना है, right, and you want certain concession और certain discount on that course, तो उस केस में feel free to use this discount code. किसी भी studyiq की बुक या फिर कोर्स के ऊपर आप CSLIVE discount अप्लाई करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। मेरे साथ पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हैं तो टेलीग्राम के ऊपर at the rate H E L L O O C H A N D A N यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। Rather I would suggest, I would prefer, I would request कि टेलीग्राम पर ना यहाँ पर जैसे आप सर्च करो C S L I V E space G R O U P, spelling सही रखने पड़ेंगे आपको, ये सी एस काइव नहीं है, सी एस लाइव ग्रुप है, ठीक है। तो ये ग्रुप आपको मिल जाएगा, ठीक है। दिस ब्लू कलर का हमारा आइकन है, तो you can join this group, यहाँ पर भी आप मेरे साथ कनेक्टेड रह सकते हैं, ठीक है। This is the channel art, इस ग्रुप का इमेज ये है, राइट। एंड अभी रिसेंटली मैंने इस लेक्चर का लिंक भी यहाँ पे शेयर किया, so you can find it here as well. So ये सीरीज हमारी चलती रहेगी एंड येस, प्रीलिम से पहले आपका सिलेबस हो जाएगा। वैसे मैं सजेस्ट करूँ प्रॉपरली तरीके से अगर सिलेबस कंप्लीट करना चाहते हो, right, wherein you are getting booklets, e booklets as well, जहाँ पर बिल्कुल प्रिसाइज तरीके से मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन को याद करने के लिए आपको नोट्स मिल रहे हैं, राइट, आपको क्रक्स डॉक्यूमेंट मिल रहे हैं, आपकी टेस्ट हो रहे हैं, राइट, <coughs> ये सारी चीज़ें एस आई पी प्लस में है। So any person who is interested and who is willing to prepare really well for S I P, for prelims 2024 in a very well structured manner, उनके लिए एस आई पी प्लस हमारा crash course is an ideal course, ठीक है। तो आप उसमें एनरोल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, अगले सेशन में फिर से मिलेंगे। एंड इंडियन एक्सप्रेस सीरीज को भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा जो रोज़ सुबह सवा दस बजे मॉर्निंग में आती है। Wish you all the best friends, see you soon in next session. Thank you so much.